कुछ इसी प्रकार का सायरन अब Pandoh से लेकर Mandi तक बजेगा अगर Pandoh डैम से पानी छोड़ा जाता है तो। पानी छोड़ने के लिए जैसे ही Pandoh डैम के गेट खुलेंगे, उसी समय डैम से लेकर Mandi शहर तक जोर से हूटर बजेगा। इससे लोग उसी समय अलर्ट हो जाएँगे। बीबीएमबी प्रबंधन इसके लिए Pandoh डैम पर अर्ली वार्निंग सिस्टम लगाने जा रहा है। यह जानकारी बीबीएमबी के अधीक्षक अभियंता इंजीनियर अजय पाल सिंह ने Pandoh डैम में बीएसएल परियोजना के 48वें स्थापना दिवस पर आयोजित समारोह के उपरांत मीडिया कर्मियों से बातचीत के दौरान कही। उन्होंने बताया कि सेंसर बेस्ड इस अर्ली वार्निंग सिस्टम का टेंडर लगा दिया गया है और अगले दो महीने में इसे स्थापित कर दिया जाएगा। Pandoh डैम से लेकर Mandi शहर तक ब्यास नदी के किनारे छह हूटर लगाए जाएँगे। यह हूटर न सिर्फ बजेगा बल्कि इससे आवाज के माध्यम से संदेश प्रसारित करने का भी प्रावधान होगा। हूटर ओमनी डायरेक्शनल होगा जो चारों दिशाओं में सुनाई देगा। इससे पहले यह हूटर सिर्फ Pandoh डैम और बाजार के आसपास ही बजता था, लेकिन उसे मैनुअली बजाना पड़ता था, लेकिन अब यह ऑटोमेटिक हो जाएगा।
इस बार हम अर्ली वार्निंग सिस्टम की अपग्रेडेशन कर रहे हैं जो कि ऑटोमेटिक हो। जैसे ही गेट्स खुलेंगे ऑटोमेटिकली वो हूटर्स आपके बजेंगे। और रही बात सीरियसली लेने की, वो तो लोगों को जानना पड़ेगा। और लोगों लोगों को इस चीज़ के लिए सजग करने के लिए हम एक कम्युनिटी प्रोग्राम भी कर रहे हैं, जिसके अंदर हम लोगों को बताएँगे कि जैसे ही ये हूटर बजता है, ये एक ऑटोमेटिक आपको इन्फॉर्मेशन है पानी आने की।
अजयपाल सिंह ने स्पष्ट किया है कि Pandoh डैम कोई स्टोरेज डैम नहीं है बल्कि डाइवर्जन डैम है। यहां से बग्गी के लिए पानी भेजने के लिए जो टनल बनाई गई है उससे 8500 क्यूसेक पानी भेजा जाता है, जबकि बाकी पानी ब्यास नदी में छोड़ना पड़ता है। इसलिए लोगों को बरसात के दौरान ब्यास नदी या अन्य सभी प्रकार के नदी नालों से दूर रहना चाहिए, क्योंकि इस दौरान कब जल स्तर बढ़ जाए उसका पता नहीं चलता।
देखो, आप ये मान के चलो कि हमारे पास एक टनल है जिसके अंदर लगभग जब पानी पूरा होता है तो पचासी सौ क्यूसेक्स के करीब हम पानी उसमें से लेते हैं। बाकी जितना भी पानी आता है वो एक लेवल मेंटेन करके, सेफ लेवल मेंटेन करके हमें नीचे छोड़ना पड़ता है, क्योंकि अगर नहीं छोड़ेंगे, गेट बंद रखेंगे तो वो ऊपर से पानी निकलेगा। तो जब बहुत ज़्यादा बर, बर, बरसात होती है और बाढ़ का टाइम आता है, तब हम इसका लेवल उनतीस सौ पच्चीस बीस से लेके उनतीस सौ पच्चीस के बीच में रखते हैं, ताकि कोई अनप्रेसिडेंटेड अगर रेन आ भी जाए तो उसको मतलब कि मीट विद कर सकें।
फेसबुक पर Pole Star Himachal का पेज लाइक करें और यूट्यूब पर हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।